हेलो दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबका स्वागत है Gadget Octane में। मेरे हर एक व्यूअर से एक ही गुजारिश है, अगर आप मेरे वीडियोस देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि ये कंटेंट कहीं और लोगों तक पहुंचे और वो लोग भी सब्सक्राइब करें। अगर हम जैसे नए कंटेंट क्रिएटर को आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो हम आगे कैसे बढ़ेंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बेल आइकन को भी, ताकि जो भी मैं नए वीडियोस डालूँ आपको ऑन the spot मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं WEEKLY TECH NEWS. दोस्तों, आज की पहली खबर शुरू करते हैं Xiaomi से। Xiaomi जून 2021 के रिपोर्ट के अनुसार ग्लोबल स्मार्टफोन शिपमेंट मार्केट में फर्स्ट पोजीशन पे पहुंच गया है, सैमसंग को पीछे छोड़ते हुए। हालांकि ये पोजीशन ज़्यादा देर तक वो होल्ड नहीं कर पाएंगे क्योंकि एप्पल का एक इवेंट और सैमसंग का एक इवेंट हाल ही में पेंडिंग है। तो जैसे ही वो दो इवेंट कंप्लीट होते हैं शायद पोजीशन चेंज हो सकती है। पर right now Xiaomi is the number one in smartphone shipment market. दोस्तों, Xiaomi की तरफ से एक और खबर आ रही है। अगस्त 10 को Xiaomi ने एक इवेंट अनाउंस कर दिया है। इसमें वो मल्टीपल प्रोडक्ट्स को लॉन्च करेंगे। उसमें से पहला प्रोडक्ट होगा Mi Mix 4, जो काफ़ी टाइम से टीज हो रहा है, जिसमें बताया जा रहा है कि Xiaomi के second version under display camera होगा। अंडर डिस्प्ले कैमरा टेक्नोलॉजी काफ़ी आगे आ रही है। अभी नए जो स्मार्टफोन्स है सब में शायद ये टेक्नोलॉजी देखने मिले आप लोगों को। देखने में काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन है इसका और ये अगस्त टेंथ को लॉन्च होगा। इसी के साथ साथ Mi Pad 5 series भी लॉन्च होगी, जिसमें तीन वर्जन्स होंगे, Mi Pad 5, Mi Pad Pro और Mi Pad Lite। ये जो लाइट वर्जन और Mi Pad 5 है वो स्नैपड्रैगन 860 प्रोसेसर के साथ आएगा और Mi Pad 5 Pro है वो स्नैपड्रैगन 870 प्रोसेसर के साथ आएगा। और जो प्रो मॉडल है उसमें आप 5G SIM का यूज़ कर सकोगे और बाकी के दो जो मॉडल्स है उसमें 4G SIM use कर पाओगे। देखने में तो काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, क्लोज टू एप्पल डिज़ाइन है। अब ये क्या प्राइस पे इंडिया में लॉन्च करते हैं वो तो आगे जाके ही हमें पता चलेगा। दिखने में तो प्रीमियम लग रहा है, हमें वेट करना पड़ेगा 10 अगस्त तक। दोस्तों, अगली खबर आ रही है गूगल की तरफ से। गूगल पिक्सल 6 और पिक्सल 6 प्रो में हर साल स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर्स यूज़ होते थे। इस साल गूगल कुछ अल्टरनेट वे पे जा रहा है। एप्पल, सैमसंग जो कि अपने खुद के प्रोसेसर्स बनाते हैं और फ़ोन उसी प्रोसेसर्स पे मोस्टली लॉन्च करते हैं, गूगल ने भी अब ये शुरू कर दिया है। अब बताया जा रहा है कि Google six sorry Google Pixel 6 और पिक्सल 6 प्रो में अब गूगल के खुद की बनाई गई हुई चिपसेट आएगी जिसके नाम होगा टेंसर, और ये काफ़ी पावरफुल होगा ऐसा बताया जा रहा है। अब लॉन्च होगा तभी पता चलेगा कि ये चिपसेट में क्या-क्या कैपेबिलिटीज़ है और जो ये कस्टमाइज चिपसेट गूगल बना रहा है इससे गूगल पिक्सल फ़ोन्स की प्राइस घटेगी या नहीं।
अगली खबर आ रही है वन प्लस की तरफ से। ये खबर ना ही वन प्लस के लिए अच्छी है और ना ही हम यूज़र्स के लिए। बताया जा रहा है कि एक लेडी थी जिन्होंने Oneplus Nord 2 5G खरीदा था। ये फ़ोन उनके स्लिंग बैग के अंदर ब्लास्ट हो गया है। ये लेडी सुबह साइकिलिंग करने के लिए निकली थी और उनके बैग के अंदर ये फ़ोन ब्लास्ट हो गया है। वन प्लस ने हालांकि ये कस्टमर तक रीच किया है और इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है इसके बारे में। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। एक ब्रांड अगर एक फ़ोन बनाता है तो सारे टेस्टिंग्स कर कर लॉन्च करनी चाहिए कि कहीं कोई फ्लोज रह गया है नहीं। तो उम्मीद करता हूँ कि वन प्लस सीरियसली लेगा इस प्रॉब्लम को और सॉल्व करेगा, ताकि अगर किसी को Oneplus Nord 2 future में ख़रीदना हो तो वो ख़रीद पाए। दोस्तों अगली खबर आ रही है जियो की तरफ से। अगर बिज़नेस करना सीखना है तो सीखिए मुकेश अंबानी जी से। नए नए प्रोडक्ट लॉन्च तो कर ही रहे हैं जियो पोर्टफोलियो के अंदर और पुराने कुछ कंपनीज है उनको टेक ओवर भी कर रहे हैं। पहले खबर आई थी कि नेटमेट्स को टेक ओवर कर रहे हैं और फिर जस्ट डायल को टेक ओवर किया। अब ऐसा सुनने आ रहा है कि जियो सबवे को भी टेक ओवर कर रहा है। जी हाँ, सबवे जो इटरीज है उसको भी टेक ओवर कर रहा है। और इसी के साथ साथ एक और लेटेस्ट न्यूज़ भी ये आ रही है कि जियो ने एम जी मोरिस गैरेजेस के साथ मिलकर पार्टनरशिप की है। उनकी जो कार्स है उनके अंदर 5G enabled SIM capabilities भी वो लोग लाएंगे। तो काफ़ी सारे वेंचर्स जियो कर रहा है। अगर इसी तरह आगे बढ़ता रहा तो हमें हर जगह जियो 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 ही दिखेगा। तो ये एक अच्छी खबर है हर एक इंडियंस के लिए। Xiaomi का सब ब्रांड Redmi जो इंडिया में स्मार्टफोन बिजनेस में काफ़ी आगे है, अब बताया जा रहा है कि उन्होंने लैपटॉप डिवीजन में भी अपने कदम रख दिए हैं। दो नए प्रोडक्ट लॉन्च कर दिए हैं इंडिया में Redmi branding के अंदर, Redmi book 15 Pro, Redmi book 15 e learning edition. E learning edition student को पर्टिकुलरली टारगेट करके बनाया गया है। हालांकि अभी ऑनलाइन क्लासेस बहुत ही तेज़ी से चल रहे हैं, तो उसी को टारगेट करते हुए ई लर्निंग एडिशंस लॉन्च किए हैं। ई लर्निंग एडिशन की जो प्राइस है आपको 41,999 में मिलेगी और Redmi book 15 Pro आपको कुछ 49,999 पे मिलेगा। दिखने में काफ़ी प्रीमियम है और आप देख सकते हो। अगर आप में से किसी को भी इंटरेस्ट है तो आप ये जाके फ्लिपकार्ट से या फिर एम आई स्टोर से ख़रीद सकते हो। दोस्तों ये खबर टेलीकॉम इंडस्ट्री के लिए ज़रा भी अच्छी नहीं है। वी आई यानी वोडाफोन आइडिया, जिनके चेयरमैन थे कुमारमंगलम बिरला, उन्होंने हाल ही में इस्तीफ़ा दे दिया है अपने चेयरमैन पोजीशन से और उन्होंने ये कहा है कि मैं ये कंपनी को अब लीड नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने पोजीशन से हट रहा हूँ। तो ऑलरेडी we आई काफ़ी लॉस में चल रही थी, अगर चेयरमैन ने इस्तीफ़ा दे दिया है तो अब ये कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए किसी ना किसी को तो आगे आना पड़ेगा। तो ये खबर काफ़ी बुरी है इंडियन टेलीकॉम इंडस्ट्री के लिए।
इनोवेशंस यानी ओप्पो। ओप्पो की आर एन डी टीम दिन रात लग जाती है कोई भी टेक्नोलॉजी को रियलिस्टिक वर्ल्ड में कन्वर्ट करने के लिए। इससे रिलेटेड एक खबर आई है, ओप्पो ने अपने second generation under display camera technology को लॉन्च कर दिया है। बताया जा रहा है कि ये प्रीवियस वर्जन से काफ़ी बेटर होगा। इसमें कैमरा कटआउट कहाँ हाइड किया है आपको दिखेगा ही नहीं। इसी के साथ साथ जो सेल्फी कैमरा क्वालिटी है वो भी काफ़ी इम्प्रूव कर दी गई है। तो देखते हैं कि ओप्पो नए कौन से स्मार्टफोन के अंदर ये टेक्नोलॉजी लेके आता है। आज की आखिरी खबर आ रही है एप्पल की तरफ से। एप्पल ने अपने ऑफलाइन स्टोर्स को इंडिया में लॉन्च तो कर ही दिया था, अब वो ऑनलाइन स्टोर्स भी लॉन्च करने वाले थे। आ, उनका पहला स्टोर मुंबई में ओपन होने वाला था। अब बताया जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से वो स्टोर डिले होगा। तो ये थी एप्पल की तरफ से खबर। तो WEEKLY TECH NEWS यहाँ पे ख़त्म होती है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियोस पसंद आ रही है। पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Till then take care, bye bye.